नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Neeraj और आज मैं लेकर के आया हूँ अमेरिका की एक cult classic suspense series Alfred Hitchcock presents. आज मैं लेकर के आया हूँ episode and so died Riabouchinska. Episode की शुरुआत होती है एक रन डाउन थिएटर से। थिएटर में दो आर्टिस्ट आपस में किसी बात पर शर्त लगाते हैं। एक आर्टिस्ट अपना कॉइन हवा में टॉस करती है, पर कॉइन बेसमेंट में गिर जाता है। दोनों आर्टिस्ट बेसमेंट में जाते हैं कॉइन ढूँढने और दोनों को बेसमेंट में एक आदमी की लाश मिलती है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू होती है। डिटेक्टिव क्रोविच थिएटर आर्टिस्ट से सवाल जवाब करता है। मालूम चलता है कि ये लाश थिएटर के ही एक आर्टिस्ट ओखैम की है। डिटेक्टिव क्रोविच थिएटर के मालिक फेबियन से मिलता है। फेबियन एक वेंट्रीलोकिस्ट है और इस थिएटर का मालिक भी। फेबियन की बीवी एलिस फेबियन को असिस्ट करती है। डिटेक्टिव क्रोविच फेबियन और एलिस से पूछता है कि क्या दोनों ओखैम को जानते थे? फेबियन जवाब देता है, नहीं, हम दोनों में से कोई भी ओखैम से कभी नहीं मिला था। डिटेक्टिव क्रोविच फिर फेबियन से पूछता है कि क्या तुमने कभी ओखैम का नाम सुना था? फेबियन जवाब देता है, नहीं, मैंने कभी ओखैम का नाम नहीं सुना। क्रोविच फिर पूछता है कि हत्या के दिन ओखैम तुम्हारे बारे में सबसे पूछ रहा था। इस पर फेबियन जवाब देता है कि काम के सिलसिले में मुझसे बहुत लोग मिलते जुलते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे हर किसी का नाम याद हो। क्रोविच और फेबियन बात कर ही रहे थे कि अचानक से एक केस से किसी लड़की की आवाज़ आने लगती है। क्रोविच बड़े हैरानी से देखता है कि फेबियन एक केस में रखी एक मैरियोनेट से बातें कर रहा है। क्रोविच पूछता है कि ये सब क्या चल रहा है। फेबियन जवाब देता है कि ये मेरा एक्ट है। फिर फेबियन केस से अपनी मैरियोनेट को बाहर निकालता है और क्रोविच से इंट्रोडक्शन करवाता है। ये मैरियोनेट है रिया बुचिंस्का। फेबियन बहुत ही खूबसूरती से रिया बुचिंस्का की आवाज़ निकालता है और उससे ऐसे बात करता है जैसे वो कोई मैरियोनेट नहीं, बल्कि सच में कोई ज़िंदा लड़की हो। रिया बुचिंस्का कहती है कि फेबियन की बीवी एलिस को रिया बुचिंस्का पसंद नहीं।
इस बात पर एलिस क्रोविच को बताती है कि उसका पति उससे प्यार नहीं करता। फेबियन को केवल उसकी मैरियोनेट ही पसंद है। रिया बुचिंस्का फिर क्रोविच को बताती है कि फेबियन की बीवी का अफेयर चल रहा है फेबियन के मैनेजर डगलस के साथ। और हैरानी की बात है कि फेबियन को ये सब बात पता है, फिर भी फेबियन को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। क्रोविच ये सब सुनकर हैरान है। क्रोविच को फेबियन एक सनकी आदमी लगता है। क्रोविच फेबियन का एक्ट देखता है। लोग फेबियन और रिया बुचिंस्का का एक्ट बहुत पसंद करते हैं। क्रोविच अपनी इन्वेस्टिगेशन से पता करता है कि कई साल पहले फेबियन एक लड़की के साथ काम करता था। उस लड़की का नाम था इलियाना रोमनोवा। क्रोविच इलियाना की तस्वीर दिखाकर कहता है कि रिया बुचिंस्का की शक्ल बिल्कुल इलियाना से मिलती है। फेबियन क्रोविच को बताता है कि कई साल पहले उसकी एक असिस्टेंट हुआ करती थी, जिसका नाम था इलियाना रोमानोवा। वो बहुत सुंदर थी, मगर एक दिन वो अचानक गायब हो गई। वो फिर दोबारा लौटकर नहीं आई। मैंने अपनी मैरियोनेट का चेहरा इलियाना की तरह बना दिया, क्योंकि वो बहुत सुंदर थी। बस इतनी सी बात है। क्रोविच को फेबियन पर शक होने लगा। क्रोविच को लगने लगा कि हो ना हो, फेबियन इलियाना को पसंद करता होगा और उसने ही इलियाना को मार दिया होगा। फिर उसकी याद में रिया बुचिंस्का को बनाया होगा। क्रोविच और इन्वेस्टिगेशन करता है और उसे एक अहम सुराग मिलता है। जिस दिन ओखैम की हत्या हुई थी, उस दिन ओखैम और फेबियन की मुलाकात हुई थी। अब क्रोविच को यकीन हो गया था कि फेबियन ही इलियाना और ओखैम का कातिल है। क्रोविच फेबियन के पास आता है और उससे सवाल करता है कि तुम ओखैम से मिले थे, तुमने ही इलियाना और ओखैम को मारा। ओखैम तुम्हारा असलियत जान चुका था कि तुम्ही ने इलियाना को मारा था। वो तुम्हें ब्लैकमेल कर रहा था, इसलिए तुमने ओखैम को भी मार डाला। फेबियन क्रोविच की हर बात से इनकार करता है, मगर रिया बुचिंस्का क्रोविच को असलियत बताने लगती है। फेबियन अपनी ही बात रिया बुचिंस्का के ज़रिए क्रोविच से कहने लगता है। रिया बुचिंस्का कहती है कि हाँ, फेबियन इलियाना से प्यार करता था, बहुत प्यार करता था, मगर इलियाना फेबियन को छोड़कर चली गई। इलियाना के गम में फेबियन ने मुझे बनाया और मुझसे प्यार करने लगा। क्रोविच ये सुनकर हैरान हो गया। फेबियन सच में रिया बुचिंस्का से प्यार करता था।
क्रोविच फेबियन से पूछता है कि क्या उसने इलियाना को नहीं मारा? फेबियन जवाब देता है, नहीं, मैं तो इलियाना से प्यार करता था, मैं क्यों मारता इलियाना को? क्रोविच फिर पूछता है कि फिर तुमने ओखैम को क्यों मारा? फेबियन जवाब देता है कि ओखैम मुझे ब्लैकमेल कर रहा था। क्रोविच पूछता है कि किस बात पर ब्लैकमेल कर रहा था? फेबियन जवाब देता है कि ओखैम मुझे ब्लैकमेल कर रहा था कि अगर मैंने उसे मुंह मांगी रकम नहीं दी तो वो पूरी दुनिया को बता देगा कि मैं रियाबुचिंस्का से प्यार करता हूँ। अगर दुनिया को मेरे और रियाबुचिंस्का के बारे में पता चल गया तो दुनिया हमारा मजाक उड़ाएगी, हमारे रिश्ते को कोई समझ नहीं पाएगा। फेबियन फिर रियाबुचिंस्का बनकर बात करता है कि मैंने फेबियन को ओखैम का गला दबाते सुना था और मैंने ही सुनी थी कदमों की आवाज़ जब फेबियन ओखैम को घसीट कर बेसमेंट ले गया था। मैं अपने केस में थी, मगर मैं सब सुन रही थी। मैं एक कातिल के साथ रह सकती हूँ, मगर एक झूठे आदमी के साथ नहीं रह सकती, इसीलिए मैं अपनी जान दे रही हूँ। फेबियन रियाबुचिंस्का की बात सुनकर फूट फूट कर रोने लगता है। रियाबुचिंस्का खत्म हो जाती है। फेबियन चीखता रहता है। क्रोविच फेबियन के इस पागलपन को बेसुध होकर देखता रहता है। फिर क्रोविच फेबियन को ओखैम की हत्या के जुर्म में गिरफ्तार कर ले जाता है और फेबियन की रियाबुचिंस्का ज़मीन पर पड़ी रहती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।